हारुफिक्स वान प्लस नोट एन्ट फाइफ जी केंट चेंच प्रिफर नेट्रोग टाइप प्रॉब्लम इसका डोस्तों सवागर अब सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है वान प्लस की डिव नेट्रोग को स्विच करने की कोशिश करते हैं वाई 4G तो 3G 3G तो 2G या फिर 2G तो 4G ठीक है लेकिन उस वक्त दोस्तों हमारा जो नेट्रोग ट्राइप है उसको हम स्विच नहीं कर पाते हैं तो ऐसा दोस्तों क्यों हो रहा है कैसे आपको प्रॉब्लम सॉल्फ करना है यही मैं आपको इस वीडियो पर बताऊंगा तो वीडियो को पुरा देखे आपका भी प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा ठीक है वीडियो को आं तक देखे और वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें अगर आप प्यसा खामाना चाहते हैं तो वीडियो डिश्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे ठेक करके देखेंगे अगर आपका प्रॉब्लम्स हो जाता है आप यहां पर नेट्रोग को स्वीच कर पा रहा है तो अच्छी बाध के बिकल करने तो अगर change हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो पाते हैं तो आपको next solution करना है mobile को safe mode पे reboot करें उसके लिए power off button पे click करके रेखिए power off के जो यहाँ पे switch है दो second आपको दबा के रखना है उसके बाद दोस्तों आपको ok कर देना है तो safe mode पे mobile reboot हो जाएगा ठीक है जब mobile reboot हो जाएगा तब दोस्तों चेक करके देखना अगर solve हो जाता है problem ठीक है अगर आपको अभी भी problem आ रहा है तो दोस्तों आप यहाँ पर यह भी कर सकते हैं सेटिंग पर जाएए वाइफाइ नेट्रोग पर जाएए सीमें नेट्रोग पर जाएए अपना सीम ऑपन कीजिए नेट्रोग operators पर जाके चुस automatically का जो option है उसको बन कर दीजिए और okay कर दीजिए ठीक है इससे क्या होगा दोस्तों आपका जो नेट्रोक है वह automatic मोट से हटके यहाँ पर manually select करना परेगा ठीक है तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो आप यहाँ पर थोड़ा सा वेट करें क्योंकि सर्चिंग चल रहा है और उसके बाद आपको मिलेगा कुछ नेट्रोक्स ठेक है यहाँ पर manual नेट्रोक्स आपको देखने को मिल जाएगा तो फिलाल दोस्तों अभी भी सर्चिंग पर चल रहा है हमारा जो नेट्रोक है वो ठीक है तो जब सर्च में आ जाएगा तब आप अपने नेट्रोक्स सेलेक कर लीजिए जैसी के मान लेजिए आपके पास एयर्टल का सी में तो आपको एयर्टल 4G सेलेक कर लेना है तब ही काम करेगा एयर्टल 4G 3G 2G अगर आपके पास जी हो है तो आपके पास option नहीं है आप 4G ही यूज़ कर सकते हैं ठीक है फो जी है फिर 5G 5G का नेट्रोक अभी अवलेबल नहीं है ठीक है तो 4G यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों यह चीज़ काम करते हैं ठीक है तो यह दोस्तों टाइम लेगा थोरा सा एवलेबल नेट्रोक जोई सर्च करने के लिए तो मैं इसको यहाँ पर बेक कर देता तो आप यह भी कर सकते हैं सारे साथ दोस्तों सिस्टेम पर जाके सोफ़ेर अपडेट चेक करें मुबाइल सोफ़ेर अपडेट आया हुआ है तो सोफ़ेर को आपडेट कर लेना तो इससे भी आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाए और आसानी से आप अपने नेट्रोक्स को स्विच कर पाओगे ठीक है सारे साथ दोस्तों आप अपने मुबाइल के सीम काट को इजेक्ट और इंसर्ट भी कर सकते हैं तो यह प्रोसेस भी आप फॉलो कर सकते हैं तो इस तरह के से दोस्तों सॉल्फ होगा आपका प्रॉब्लम उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पस